नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BCN news के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर। नए ट्रेन कोच के महिला कंपार्टमेंट में लगाए गए हैं सी सी टी वी और टॉक बैक सिस्टम। सर्विलांस के जरिए भी सभी गतिविधियों पर रखी जाएगी नजर। और हरे निशान पर दिखा शेयर बाजार, इक्यावन हजार सौ के पार हुआ सेंसेक्स। भारतीय स्टेट बैंक के शोध प्रभाग एस बी आई रिसर्च के ताजा रिपोर्ट में कहा गया है कि तीसरी और चौथी तिमाही में जी डी पी वृद्धि के बावजूद चालू वित्त वर्ष के दौरान भारतीय अर्थव्यवस्था सात प्रतिशत संकुचित हो सकती है। इससे पहले एस बी आई शोध ने दो हज़ार बीस से इक्कीस के दौरान जी डी पी में सात दशमलव चार प्रतिशत संकुचन की बात की थी। अप्रैल सितंबर के दौरान अर्थव्यवस्था में पंद्रह दशमलव सात प्रतिशत संकुचन हुआ, लेकिन यदि एस बी आई का विश्लेषण सही साबित हुआ तो दूसरी छमाही में जी डी पी दो दशमलव आठ प्रतिशत की दर से बढ़ सकती है। एस बी आई के समूह मुख्य आर्थिक सलाहकार सौम्य कांति घोष ने कहा कि इकतालीस महत्वपूर्ण सूचकांकों में इक्यावन प्रतिशत तेजी दर्शा रहे हैं, जिसके चलते अर्थव्यवस्था के तीसरी तिमाही में शून्य दशमलव तीन प्रतिशत की वृद्धि के साथ अर्थव्यवस्था आर्थिक तेजी की पटरी पर लौट सकती है। उन्होंने कहा कि अंतिम आंकड़े सुखद आश्चर्य पैदा करने वाले हो सकते हैं। घोष ने कहा कि अब हमें उम्मीद है कि जी डी पी में गिरावट पूरे साल के लिए सात प्रतिशत रहेगी, जो हमारे पिछले पूर्वानुमान सात दशमलव चार प्रतिशत की तुलना में कम है। साथ ही चौथी तिमाही में वृद्धि सकारात्मक दिशा में लगभग दो दशमलव पाँच प्रतिशत हो सकती है। एस बी आई रिसर्च ने अगले वित्त वर्ष दो हज़ार इक्कीस और बाईस में आर्थिक वृद्धि ग्यारह प्रतिशत रहने के अपने अनुमान को बरकरार रखा है। आर्थिक समीक्षा में अगले साल की वृद्धि ग्यारह प्रतिशत रहने का अनुमान है, जब भारतीय रिजर्व बैंक का अनुमान हो कि वृद्धि दस दशमलव पाँच प्रतिशत रहेगी। सोने और चांदी में निवेश करने वालों के लिए अच्छी खबर है। मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज पर गुरुवार यानी ग्यारह फरवरी दो हज़ार इक्कीस को अप्रैल सोना वायदा का भाव अड़तालीस हजार रुपए के नीचे ट्रेड कर रहा है। वहीं मार्च चांदी वायदा की कीमतों में एक फीसदी से ज्यादा गिरावट आई है। एम सी एक्स पर अप्रैल सोना वायदा की कीमत शून्य दशमलव बावन फीसदी टूटी है। एम सी एक्स पर अप्रैल सोना वायदा की कीमत शून्य दशमलव बावन फीसदी टूटी है। गुरुवार को मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज पर अप्रैल सोना वायदा का भाव दो सौ उनपचास रुपए टूटकर सैतालीस हजार सात सौ चौसठ प्रति ग्राम हो गया है। इसके साथ ही चांदी में गिरावट आई है। मार्च चांदी वायदा की कीमत एक दशमलव शून्य दो फीसदी गिरकर अड़सठ दशमलव दो सौ चौबीस प्रति किलोग्राम हो गई। बता दें कि दस फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में सोने और चांदी के दाम में मिले जुले ट्रेंड दिखे थे। अप्रैल सोना वायदा हल्के पॉजिटिव नोट के साथ एक हजार आठ सौ बयालीस दशमलव सत्तर डॉलर प्रति औंस, जबकि मार्च चांदी वायदा सत्ताईस दशमलव शून्य आठ डॉलर प्रति औंस पर बंद हुआ था।
जनवरी में गोल्ड ई टी एफ में छह सौ पच्चीस करोड़ रुपए का निवेश किया, जो इससे पिछले महीने के मुकाबले पैंतालीस फीसदी ज्यादा था। निवेशकों को उम्मीद है कि आगे जाकर सोने का बाजार अच्छा रहेगा। ए एम एफ आई के आंकड़ों के मुताबिक गोल्ड ई टी एफ में निवेश दिसंबर के अंत में चौदह हजार एक सौ चौहत्तर करोड़ रुपए के मुकाबले जनवरी के अंत में बाईस फीसदी की बढ़ोतरी के साथ चौदह हजार चार सौ इक्यासी करोड़ रुपए हो गया है। National highway authority of India ने वाहन चालकों को अच्छी खबर दी है। एन एच ए आई ने फास्टैग में मिनिमम बैलेंस रखने की लिमिट को हटा दिया है। हालांकि इसका लाभ केवल पैसेंजर सेगमेंट के व्हीकल को मिलेगा, कमर्शियल व्हीकल को इससे छूट नहीं मिलेगी। एन एच ए आई की ओर से जारी बयान के मुताबिक फास्टैग जारी करने वाले बैंक सिक्योरिटी डिपॉजिट के अलावा मिनिमम बैलेंस को अनिवार्य नहीं कर सकते हैं, न ही इसको लेकर ग्राहकों पर दबाव बना सकते हैं। अभी तक कई बैंक ग्राहकों से सिक्योरिटी डिपॉजिट के अलावा मिनिमम बैलेंस बनाए रखने को कह रहे थे। मिनिमम बैलेंस की शर्त के कारण कई वाहन चालक फास्टैग वैलेट में पर्याप्त राशि होने के बाद भी टोल प्लाजा से गुजर नहीं पाते थे। इस कारण टोल प्लाजा पर विवाद की स्थिति भी बन जाती थी। एन एच ए आई के मुताबिक टोल प्लाजा पर वाहनों की आसानी से आवागमन के लिए यह फैसला किया गया है। अब यदि फास्टैग में नेगेटिव बैलेंस नहीं है तो कार को टोल प्लाजा पार करने की अनुमति होगी। टोल प्लाजा पार होने के बाद फास्टैग का बैलेंस नेगेटिव होने पर बैंक सिक्योरिटी डिपॉजिट से इसे वसूल सकते हैं। अगले रिचार्ज के बाद सिक्योरिटी डिपॉजिट की राशि को पूरा कर। बदलते दौर के साथ साथ ट्रेन भी हाईटेक होती जा रही है। अब जो नए कोच ट्रेन में लगाए जा रहे हैं उनमें यात्रियों को खासकर महिलाओं की सुरक्षा का पूरा ख्याल रखा जा रहा है। रेल मंत्री पीयूष गोयल के मुताबिक यात्रियों को सफर की किसी भी तरह की कोई दिक्कत न हो, इस बात पर रेल मंत्रालय का पूरा जोर है। रेल मंत्री पीयूष गोयल के मुताबिक यात्रियों को सफर में किसी भी तरह की कोई दिक्कत न हो, इस बात पर रेल मंत्रालय का पूरा जोर है। संसद में पूछे गए सवाल पर रेल मंत्री ने सदन को पूरी जानकारी दी है। रेल मंत्री पीयूष गोयल ने संसद को बताया है कि नए ट्रेन कोच के महिला कंपार्टमेंट में सी सी टी वी और टॉक बैक सिस्टम लगाए गए हैं। सर्विलांस के जरिए भी सभी गतिविधियों पर नजर रखी जाएगी। ट्रेन के नए कोच के अलावा कोलकाता मेट्रो के एयर कंडीशन कोच में भी सी सी टी वी कैमरे और सर्विलांस का सिस्टम लगाया गया है। कुल मिलाकर करीब दो हजार तीन सौ इक्यानवे नए कोच और छह सौ अड़सठ रेलवे स्टेशन पर सी सी टी वी के जरिए सुरक्षा सख्त की गई है। सफर के दौरान किसी भी दिक्कत के लिए रेलवे ने हेल्पलाइन नंबर जारी किया है। एक सौ उनचालीस नंबर पर फोन करके यात्री अपनी परेशानी बता सकते हैं, जिसका समाधान जल्द से जल्द निकालने की पूरी कोशिश की जाएगी। एक सौ उनचालीस नंबर चौबीस बाय सेवन काम करता है और यात्रियों को इससे काफी मदद मिलती है। कई बार ऐसे मामले सामने आ चुके हैं जब भी सफर में यात्रियों को मदद पहुंचाई गई है। हफ्ते के चौथे दिन कारोबारी दिन शेयर बाजार के बढ़ोतरी के साथ खुलने का सिलसिला थम गया। गुरुवार को बाजार लाल निशान के साथ खुला। वहीं आज सुबह नौ बजकर सत्रह मिनट पर बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का प्रमुख सूचकांक सेंसेक्स एक सौ सत्ताईस दशमलव बारह अंक टूटकर इक्यावन हजार एक सौ बयासी दशमलव सत्ताईस के स्तर पर खुला।
वहीं नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का निफ्टी बाईस दशमलव पंचानवे अंक की गिरावट के साथ पंद्रह हजार शून्य तिरासी दशमलव पचपन के स्तर पर खुला। वहीं नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का निफ्टी बाईस दशमलव पंचानवे अंक की गिरावट के साथ पंद्रह हजार तिरासी दशमलव पचपन के स्तर पर खुला। सेंसेक्स सप्ताह के तीसरे कारोबारी दिन उन्नीस दशमलव उनसत्तर अंक गिरकर इक्यावन हजार तीन सौ नौ दशमलव उनचालीस के स्तर पर बंद हुआ है। वहीं नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का निफ्टी दो दशमलव अस्सी अंक टूटकर पंद्रह हजार एक सौ छह दशमलव पचास के स्तर पर बंद हुआ। सेंसेक्स में आज जिन शहरों में बढ़त रही उनमें S B I N, Reliance, Bajaj Finance, Bajaj Finserv, Bharti Airtel, N T P C, Power Grid, Ultra Cement, D Reddy, Nestle, Axis Bank और टेक के शेयर शामिल रहे। वहीं Titan, H D F C, M and M, Infy, Kotak Bank और आई सी आई सी आई बैंक के शेयरों में गिरावट रही। सेक्टोरियल इंडेक्स में आज F M C ji, media, P S U bank और रियल्टी के अतिरिक्त सभी सेक्टर की शुरुआत बढ़त पर हुई। इनमें bank, pharma, metal, finance, services, auto, I T और प्राइवेट बैंक शामिल है। पिछले कारोबारी दिन सेंसेक्स एक सौ उनचालीस दशमलव पैंसठ अंक की तेजी के साथ इक्यावन हजार चार सौ अड़सठ दशमलव तिहत्तर के स्तर पर खुला था। वहीं निफ्टी चौंतीस दशमलव पचासी अंक की बढ़त के साथ पंद्रह हजार एक सौ चवालीस दशमलव पंद्रह के स्तर पर खुला था। मंगलवार को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने कहा कि शेयर बाजारों ने केंद्रीय बजट दो हजार इक्कीस और बाईस को सकारात्मक रूप ले लिया है। पिछले एक सप्ताह के दौरान इक्विटी में ग्यारह फीसदी की बढ़ोतरी हुई है। सीतारमन ने कहा कि एक फरवरी को पेश किए गए बजट ने निजी क्षेत्र की अधिक भागीदारी के लिए रास्ते तैयार किए हैं। केंद्रीय बजट में बुनियादी ढांचा के निर्माण पर जोर है और इससे घरेलू तथा अंतर्राष्ट्रीय सैलानियों के लिए संपर्क सुविधा बेहतर होगी एवं पर्यटन क्षेत्र की वृद्धि में मदद मिलेगी। यह बात पर्यटन सचिव अरविंद सिंह ने कही। मंत्रालय के लिए बजट आवंटन के बारे में मीडिया को जानकारी देते हुए उन्होंने कहा कि दो हज़ार इक्कीस और बाईस के लिए बजट में पर्यटन मंत्रालय के लिए दो हज़ार छब्बीस दशमलव सतहत्तर करोड़ रुपए का आवंटन किया गया है। यह दो हज़ार बीस और इक्कीस के संशोधित बजट अनुमान एक हज़ार दो सौ साठ करोड़ रुपए से ज्यादा है। सचिव ने कहा कि प्रस्तावित दो हज़ार छब्बीस दशमलव सतहत्तर करोड़ रुपए के बजट आवंटन में से करीब नौ सौ पचास करोड़ रुपए का उपयोग विभिन्न राज्यों में अलग अलग स्थानों पर पर्यटन से जुड़ी ढांचागत सुविधाओं को सृजित करने में किया जाएगा। सिंह ने कहा कि शेष राशि का उपयोग अन्य योजनाओं के वित्त पोषण में किया जाएगा। इनमें सेवा प्रदाताओं के लिए क्षमता निर्माण समेत अन्य योजनाएं शामिल हैं। उन्होंने कहा, हमें भरोसा है कि बजट में जिस तरीके से बुनियादी ढांचा पर जोर दिया गया है, उससे घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों के लिए संपर्क सुविधा बेहतर होगी। एक्सप्रेसवे के विकास से इन मार्गों पर स्थित पर्यटन स्थलों के लिए संपर्क सुविधा अच्छी होगी। इससे पर्यटन क्षेत्र के विकास को गति मिलेगी। मंत्रालय के मुताबिक इस साल बजट में करीब छह सौ सत्तर करोड़ रुपए पर्यटन को बढ़ावा देने वाली गतिविधियों में खर्च किए जाएंगे। विशेषज्ञों का कहना है कि corona संकट में सबसे अधिक मार झेलने वाले पर्यटन के लिए सरकार की यह कोशिश पासा पलटने वाली साबित हो सकती है। विशेषज्ञों का कहना है कि पर्यटन में प्रति दस लाख रुपए के निवेश से पचहत्तर लोगों को रोजगार मिलता है, जो अन्य क्षेत्रों से अधिक है। BCN news के बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ऐसे ही अन्य खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।